नमस्कार, capital tv uttar pradesh में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। उत्तर प्रदेश में pwd और स्वास्थ्य विभाग में ट्रांसफर कांड से लखनऊ से दिल्ली तक सियासत गर्मा गई है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है। सपा सरकार में shivpal yadav और अखिलेश की तनातनी के कारण भी pwd विभाग ही था। माया के राज में भी माया का जाल बिछाया गया। 402,000 करोड़ का घोटाला सामने आया था। आज आपको बताएंगे सपा, बसपा और योगी राज में अंतर।
सपा सरकार के बाद 2017 से 18 में कैग ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया था कि सपा सरकार में 97,000 करोड़ का घोटाला हुआ था। इसके बारे में आपको बताएंगे, लेकिन पहले ताजा मामला। सूबे में मलाईदार और सियासी रसूख वाले दोनों ही विभाग में तबादले ने योगी सरकार पर सवाल खड़े कर दिए हैं। ऐसे में योगी सरकार में ही नहीं बल्कि mayawati और अखिलेश के राज में दोनों ही मंत्रालय काफी चर्चा के रहे हैं। लेकिन पहले आपको बताते हैं योगी सरकार में चल क्या रहा है। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक के हेल्थ डिपार्टमेंट और कैबिनेट मंत्री jitin prasada के pwd में हुए ट्रांसफर में गड़बड़ी के मामले सामने आए। मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने दोनों विभागों के तबादलों पर जांच बिठा दी है, लेकिन सरकार विपक्ष के निशाने पर है। खास बात यह है कि 15 दिन पहले ही सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल के 100 दिन पूरे किए थे, लेकिन तबादलों की लिस्ट जारी होने के बाद से विपक्ष के तेवर तीखे हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि अब तक इसमें कोई धांधली होने के सबूत नहीं है, जबकि सपा और बसपा सरकार में बड़े घोटाले को अंजाम दिया गया, क्योंकि यूपी की सियासत में pwd और स्वास्थ्य विभाग को हमेशा से मलाईदार और सियासी रसूख वाला विभाग माना जाता है। mayawati और akhilesh yadav के राज में भी pwd और स्वास्थ्य विभाग चर्चा के केंद्र में रहे थे। सरकार में नंबर 2 की हैसियत रखने वाले नेता को ही pwd का जिम्मा मिलता रहा है। योगी सरकार के पहले कार्यकाल में pwd डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के पास था। सपा सरकार में shivpal yadav तो बसपा सरकार में नसीमुद्दीन सिद्दीकी के पास pwd हुआ करता था। बताने की जरूरत नहीं है कि शिवपाल और नसीमुद्दीन सिद्दीकी की अपनी अपनी सरकारों में कैसी तूती बोलती थी। pwd की अहमियत को इससे समझा जा सकता है कि इस बार का विभाग का सामना बजट 6,652 करोड़ का है। mayawati राज में नोएडा और लखनऊ में स्मारक बनाए गए, जिसका जिम्मा लोक निर्माण मंत्री होने के चलते नसीमुद्दीन सिद्दीकी के ऊपर था। इसमें 4,200 करोड़ के घोटाले के आरोप लगे। इसी तरह सपा राज में शिवपाल से भी मंत्रालय छीनना पड़ा।
इंजीनियर अफसरों के ट्रांसफर से लेकर ठेका देने तक में विवाद खड़े हुए थे। साल 2016 में चाचा भतीजे के बीच सियासी वर्चस्व की लड़ाई हुई तो akhilesh yadav ने shivpal yadav से pwd मंत्रालय छीन लिया था। उत्तर प्रदेश में pwd की तरह स्वास्थ्य विभाग भी भारी भरकम बजट और विवादों के केंद्र में रहता है। सूबे में हेल्थ डिपार्टमेंट का बजट 40,992 करोड़ का है। ब्रजेश पाठक से पहले सिद्धार्थनाथ सिंह और उनसे पहले सपा सरकार में अहमद हसन और बसपा राज में सतीश चंद्र मिश्रा के करीबी अनंत मिश्रा जैसे नेताओं के पास इसका जिम्मा रहा है। ये वही अनंत मिश्रा है जिनका नाम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन यानी NRHM घोटालों और CMO हत्याकांड में आया था, जिसके बाद उन्हें जेल भी जाना पड़ा था।
सपा सरकार में 97,000 करोड़ कहां गए, कोई सवाल नहीं करता akhilesh yadav से। mayawati ने 4,200 करोड़ का क्या किया, ये भी नहीं पूछा जाता। लेकिन योगी सरकार में तबादलों में तबादले नीति का पालन नहीं किया गया तो ये लोग हवा से बातें करने लगे। जो akhilesh yadav ट्विटर खेल रहे हैं, पहले वो अपना सरकार का हिसाब दे। इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।